क्या सिर्फ चुनाव तक रहने वाली है Pilot और Gehlot की नज़दीकियां? आखिर इतनी आसानी से कैसे मान गए जादूगर कहे जाने वाले Gehlot? जनता पूछ रही है सवाल कि Gehlot और Pilot का यह मिलाप आखिर कितने दिन तक चलेगा? आज से ठीक तीन साल पहले जुलाई दो हज़ार बीस में अशोक Gehlot सरकार को अल्पमत बताकर तीस विधायकों के साथ सचिन Pilot मानेसर जाकर बैठ गए थे और rajasthan में नेतृत्व परिवर्तन की बात पर अड़ गए थे। वो समय मुख्यमंत्री Gehlot के लिए सबसे बुरा समय था, जब एक पल को लगने लगा था कि Gehlot सरकार कभी भी गिर सकती है। लेकिन देर सवेरे कुछ विधायक सचिन Pilot के पाले से निकलकर फिर Gehlot के पाले में आ गए, जिनमें प्रताप सिंह खाचरियावास और प्रमोद भाया जैन जैसे बड़े नेता शामिल थे। लेकिन अब दो हज़ार तेईस के चुनाव को देखते हुए congress आला कमान ने एक तरह से पूरी अपनी ताकत झोंक दी कि सचिन Pilot और अशोक Gehlot के बीच चले आ रही खींचातान को समाप्त किया जाए और आखिरकार congress आला कमान इन दोनों नेताओं को साथ लाने में भी सफल रही। इसी को देखते हुए congress पार्टी के कई नेताओं द्वारा बोला जा रहा है कि अब पार्टी एक नई ऊर्जा के साथ चुनावी रण में उतरेगी। पर अब बात करें राजनीतिक गलियारों में चल रही चर्चा की, तो अशोक Gehlot और सचिन Pilot दोनों अलग अलग स्वभाव और अलग अलग व्यक्तित्व के धनी हैं। दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। बात करें सचिन Pilot की, लगातार देखा गया है कि सचिन Pilot चाहे बाहर से कितने भी शक्ति बरतें, पर अंदर से वो नरम दिल इंसान हैं। वो जिद्दी हैं लेकिन जल्दी मान जाते हैं। दूसरी तरफ rajasthan की राजनीति के जादूगर कहे जाने वाले अशोक Gehlot की बात करें तो उन्होंने अपना पूरा जीवन राजनीति को समर्पित किया है और पिछले दशक में हुए बड़े बड़े नेताओं में उनका नाम भी शुमार है। इसी के साथ अशोक Gehlot को लेकर बोला जाता है कि उनके पूरे राजनीतिक कैरियर में उन्होंने किसी को अपने बराबर पनपने नहीं दिया और जिन जिन राजनेताओं ने उनकी कहा सुनी कह लो या फिर आपसी बैर रहा हो, उन सभी राजनेताओं को खास तौर से Gehlot ने सबक सिखाया है। और राजनीति के लिए बोला जाता है कि इसमें दोस्त से ज़्यादा दुश्मन याद रहते हैं। लेकिन अब मौजूदा हालात की बात करें तो अशोक Gehlot सचिन Pilot एक साथ एक जाजम पर खड़े होकर चुनावी शंखनाद कर रहे हैं, तो इसको लेकर भी यह बोला जा रहा है कि हो सकता है congress आलाकमान के दबाव में अशोक Gehlot सचिन Pilot के साथ चुनाव लड़ने के लिए मान गए हों, पर यह भी हो सकता है कि यह आपसी अपनापन सिर्फ आने वाले चुनाव तक चले या फिर चुनाव के बाद वही खेला वही तमाशा होने लगे। ऐसा इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा किए जाने वाले नेतृत्व को उन्हीं की पार्टी के नेताओं द्वारा अगर नकार दिया जाए तो वह उस मुख्यमंत्री की आन बान और शान का विषय बन जाता है। जिस तरह सचिन Pilot ने बगावत की थी, उसके बाद कहीं ना कहीं अशोक Gehlot के नेतृत्व पर पूरी rajasthan की जनता ने सवाल खड़े किए थे। तो अब मुख्यमंत्री Gehlot कभी नहीं चाहेंगे कि सचिन Pilot को rajasthan प्रदेश का नेतृत्व करने का मौका मिले।
क्योंकि जिस तरह बगावत के बाद इन दोनों नेताओं के बीच आपसी तीख की स्थिति पैदा हुई थी, वो तीख अभी भी मुख्यमंत्री Gehlot के भाषण में और बयानों में झलकती रहती है। इसी के साथ ये भी बोला जा रहा है कि Gehlot सरकार द्वारा सचिन Pilot की मांगों को मानना बस एक चुनावी फैसला है, क्योंकि Pilot खेमे की बात करें तो Pilot खेमे में rajasthan के बड़े बड़े प्रभावशाली और दिग्गज नेता हैं। अगर इस बार Pilot नाराज हो जाते हैं तो हो सकता है कि वह दिग्गज नेता भी congress के हाथ से निकल जाएं। congress के लिए चुनाव में मजबूत बने रहने के लिए सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। इसी को देखते हुए congress आलाकमान ने ऐसा फैसला माना है कि जिससे सचिन Pilot और उनके खेमे के सभी लोग congress में रह जाएं और Pilot भी मान जाएं, या यूं कहें लाठी भी ना टूटे और सांप भी मर जाए। अब जिस तरह अशोक Gehlot ने पिछले दिनों सचिन Pilot की मांगों को लेकर बुद्धि का दिवालियापन बता दिया था और इतना तक कह दिया था कि अभी इसकी रंगड़ाई नहीं हुई है, तो अब ये आगे देखना दिलचस्प होगा कि क्या अशोक Gehlot Pilot को अपने बच्चे के जैसे मानकर माफ करेंगे या फिर आपसी मतभेद मिटने का खेल सिर्फ चुनाव तक चलने वाला है। क्योंकि अगर congress पार्टी फिर से सत्ता में आ जाती है तो फिर वही सवाल खड़ा हो जाता है, अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। rajasthan की जनता की माने तो congress की तरफ से सचिन Pilot को ही प्रमुख चेहरा बताया गया है और कई नेता तो यह भी कह रहे हैं कि अशोक Gehlot को रिप्लेस करके सचिन Pilot को मुख्यमंत्री बनाओ। पर अशोक Gehlot जिस तरह आए दिन प्रदेश भर में महंगाई राहत कैंप और अलग अलग जनसभाओं में अपनी मौजूदगी दर्ज करा रहे हैं, तो ये कहना मुश्किल होगा कि अशोक Gehlot अपने राजनीतिक जीवन से संन्यास लेंगे। बहरहाल अगर congress फिर से सत्ता में वापसी करती है तो जब ताजपोशी का वक्त आएगा तब क्या नया खेला होगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। पर एक सवाल हम आप लोगों के लिए छोड़ देते हैं, क्या अशोक Gehlot और सचिन Pilot के बीच हमेशा हमेशा के लिए सब कुछ ठीक हो गया है या फिर बस एक चुनावी रणनीति के तहत ये सब कुछ ठीक किया गया है? इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर बताइएगा। Bureau report, R J T V twenty four.